आप सबका स्वागत है। आइए हम पवित्र शास्त्र बाइबल में से कुछ बातों को देखते हैं। आ, चलते हैं हम रोमियो की पत्री में। हम चलते हैं रोमियो की पत्री का पांचवा अध्याय में। हम में से बहुतों ने यीशु मसीह को या यीशु मसीह के उस महान बलिदान को ग्रहण किया है, विश्वास किया है, और ऐसा विश्वास करने के बाद हमारी ज़िंदगी कैसे होगी उस बारे में आज हम चर्चा करते हैं। हमारे बीच में कुछ नया लोग भी हैं जिन्होंने इन्हीं दिनों में, कुछ दिनों या महीनों हफ्तों पहले प्रभु यीशु मसीह के बारे में सुना, समझा और विश्वास किया। उनके लिए भी, और जो बहुत लंबे समय से प्रभु के पीछे हैं, चल रहे हैं, उनके लिए भी, और जिन्होंने विश्वास अभी नहीं किया उनके लिए भी मैं बता रहा हूँ कि यीशु मसीह के उस महान बलिदान पर विश्वास करने के बाद आपकी ज़िंदगी कैसे होगी, इस बारे में जानना अच्छा है, क्योंकि हमारी ज़िंदगी जो है, हमारा जीवन जो है, सचमुच बदल जाता है। पांचवा अध्याय का पहला पद को हम देखते हैं। लिखा है, अतः जब हम विश्वास से धर्मी ठहरे तो अपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर के साथ मेल रखें। ध्यान देने वाली बात यह है कि विश्वास के द्वारा हम धर्मी ठहरे हैं। हम पहले, यानी यीशु मसीह के उस बलिदान के विषय में सुनने से पहले और उस बलिदान को ग्रहण करने तक हम बिल्कुल भी धर्मी नहीं थे। परमेश्वर की नज़र में हम पापी थे। पिछले बार भी मैंने इस बारे में बताया था, हमारे नाम पे लिखा हुआ था कि हम पापी है, लेकिन जैसे ही हमने यीशु मसीह के उस बलिदान पर विश्वास किया, यानी हमने ये माना कि हम पापी है, हमने परमेश्वर के सामने इस बात का अंगीकार किया कि परमेश्वर मैं मानता हूँ, मैं मानती हूँ कि मैं पापी हूँ और मैं इस सत्य पर विश्वास करता हूँ या करती हूँ कि यीशु मसीह यानी परमेश्वर मनुष्य बन के आया, मनुष्य के बीच में रहा और एक दिन क्रूस पर मुझे पाप से मुक्त करने के लिए, छुड़ाने के लिए अपना जीवन दिया। जैसे ही आपने वो विश्वास किया, जैसे ही मैंने उस बात पर विश्वास किया, परमेश्वर की नज़र में मैं धर्मी हो गया। यानी हमने इस संसार में अदालत को देखा है, अगर अदालत में कभी नहीं गया है तो भी हमने मूवीज में देखा है। स्वर्ग में भी परमेश्वर के पास भी एक अदालत है और उस अदालत में हर एक इंसान परमेश्वर के सामने से गुजरता है।
और एक दिन आपकी बारी आई, एक दिन मेरी बारी आई। हमारे नाम पे लिखा हुआ था कि हम, हमारा छोड़ दीजिए, मेरे नाम पे लिखा हुआ था और आप सबके नाम पे भी लिखा हुआ था पापी, महापापी लिखा हुआ था, क्योंकि हमने हमारे, हमारा जन्म पाप से हुआ, हमारे सारे कर्म में इसलिए पाप है। और मैं गुनाहगार था, मेरे नाम पे लिखा हुआ है पापी, और अदालत में परमेश्वर स्वयं न्यायी है। पवित्र शास्त्र जगह जगह पर इस बात की गवाही देता है। और क्योंकि मैंने यीशु मसीह के उस काम को स्वीकार कर लिया, परमेश्वर ने मुझे या मेरे लिए घोषित किया कि अब मैं पापी नहीं हूं। परमेश्वर ने मुझे, हम कह सकते हैं परमेश्वर के वचन के अनुसार परमेश्वर ने मुझे बरी कर दिया, मुझे इनोसेंट डिक्लेयर किया, मुझे, मुझे माफ कर दिया। और परमेश्वर ने ये घोषित किया कि अब मैं निर्दोष हूं। और ये बात इंसान की समझ में आराम से हम समझ नहीं पाते ये इतना जल्दी कैसे हो गया सब। एक पल भी नहीं लगाया परमेश्वर ने आपको निर्दोष घोषित करने के लिए। You are acquitted and declared innocent. हम अपने कामों से इस, इस, इस पदवी को या इस सत्य को हासिल नहीं कर सकते, हम अपनी भक्ति से नहीं कर सकते थे। लेकिन जैसे ही मैंने और आपने यीशु मसीह के उस बलिदान को स्वीकार किया, हमारे नाम पे ये लिख दिया गया कि अब से ये निर्दोष है, अब से ये धर्मी है। सोचिए इस बारे में, आपके जीवन में ये बदलाव हुआ है। हम आज की भाषा में कह सकते हैं कि आपके डीएनए जो है बदल गया है। उस समय से पहले, जिस समय आपने विश्वास किया, उस समय से पहले तक आपका भविष्य जो है ऐसा था कि आप नरक की ओर जा रहे थे, यानी अनंत मृत्यु। अनंत मृत्यु की खासियत क्या है कि हमेशा के लिए, यानी इस संसार में, इस दुनिया में जैसे हमारा जीवन खत्म हो जाएगा, हमारी आत्मा जो है सीधा नरक की ओर जाएगी और वहां पर अनंत काल जिसका कोई अंत नहीं है, आप परमेश्वर से दूर रहेंगे और अंधकार में रहेंगे और तड़पते रहेंगे, दर्द में रहेंगे। लेकिन वो डेस्टिनी जो है, वो जो आपके नाम पे लिखा हुआ था, वो एकदम बदल गया। आपने दिशा बदल, बदल, आपकी दिशा जो है, जीवन की दिशा एकदम बदल गई पल भर में। और अब आप कहाँ जाएंगे? अनंत जीवन में जाएंगे, परमेश्वर के संग रहेंगे, रोशनी में रहेंगे और आनंद के साथ रहेंगे।
ये मैं भविष्य की बात बता रहा हूँ। और उस, उस समय और अभी के समय के बीच में जो फासला है उसमें क्या हो-, होगा उसको भी हम देख लेंगे। आज थोड़े समय में जल्दी से हम देख लेंगे इन बातों को। लेकिन सबसे पहले हर एक व्यक्ति को जिसने यीशु मसीह के उस महान बलिदान को स्वीकार किया है, विश्वास किया है, उनको ये समझना जरूरी है कि विश्वास के कारण, कौन सा विश्वास? ये विश्वास नहीं कि परमेश्वर है, ये इस विश्वास से नहीं कि परमेश्वर अच्छा है, इस विश्वास से भी नहीं कि परमेश्वर करुणाकारी है। फिर कौन सा विश्वास? इस सच्चाई पर, इस सत्य पर आपने विश्वास किया कि यीशु मसीह आपके पापों से आपको छुड़ाने के लिए क्रूस पर जीवन दिया। उस विश्वास के कारण आप परमेश्वर की नजर में आप क्या है? धर्मी ठहराए जा चुके हैं। अब दोबारा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं धर्मी बनने के लिए, क्योंकि आप हमेशा के लिए धर्मी हो। आपके, आपके नाम से या आपके गले में से वो टैग उतार दिया गया जिसमें लिखा हुआ था पापी, और उसकी जगह दूसरा टैग चढ़ गया, उसमें लिखा है ये पवित्र है, ये निर्दोष है। और ये काम सिर्फ परमेश्वर ही कर सकता है, जो कि जगत का न्यायी है। परमेश्वर ने आपको आप, आपका न्याय दिया क्योंकि आपने परमेश्वर की एक बात को मान लिया। अब कौन सी बात? कि आप पापी थे और यीशु मसीह ने आपको पाप को, पाप से छुड़ाने के लिए अपना जीवन दिया। उस सत्य को आपने मान लिया, आप धर्मी ठहराए जा चुके हैं और हमेशा के लिए आप धर्मी हैं। इस सत्य को कोई बदल नहीं सकता, इसको कोई मिटा नहीं सकता। और ये बात आपको और मुझको अच्छी तरह से मालूम होना चाहिए, क्योंकि जो ज़िंदगी अभी बची है, अभी 120 साल कुल मिला के हमारी ज़िंदगी है, आयु है, तो उससे माइनस कर लेना अभी, अभी पर्सनली आपकी जो आयु है, तो बाकी जो ज़िंदगी बची है उसमें परमेश्वर के मर्जी के अनुसार जीने के लिए आपको सबसे पहले यह मालूम हो जाना चाहिए कि आप परमेश्वर की नज़र में धर्मी है। और दूसरी बात इसमें लिखा है, क्योंकि हम धर्मी ठहरे हैं तो परमेश्वर के साथ मेल रखें यीशु मसीह के द्वारा। हिंदी में जिस तरह से लिखा है वो पूरा अर्थ आपको नहीं समझ आता, क्योंकि ये पुराने हिंदी में लिखा है। जिस समय लिखा गया था शायद उस ज़माने के लोगों को समझ आता था। आज की भाषा में मैं आपको बताता हूँ, हम में से हर एक को, यानी सबको, ये बात अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि अब परमेश्वर के साथ हमारी शांति है, यानी परमेश्वर और मेरे बीच में शांति है, मेल है। मतलब क्या है?
परमेश्वर और मेरे बीच में शांति है और हम या मैं और आप, हम में से हर एक जन व्यक्तिगत तौर पर यह बात लागू है, इसलिए मैं हम शब्द इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं। हम में से हर एक जन अब परमेश्वर के साथ उस मेल मिलाप के कारण जो यीशु मसीह के द्वारा हुआ है, आनंद से, आनंद के साथ जिएंगे। इसका मतलब यह है, ये जो लिखा ना कि परमेश्वर के साथ मेल रखे, इसका मतलब है कि परमेश्वर और मेरे बीच में शांति है, और क्योंकि यीशु मसीह का उस बलिदान पर विश्वास करने के कारण परमेश्वर के साथ मेल मिलाप हुआ, मैं उस आनंद में जीऊंगा। अब एक सवाल आता ना कि परमेश्वर और मेरा मेल मिलाप, पवित्र शास्त्र कहता है कि यीशु मसीह पर विश्वास करने से पहले आप परमेश्वर के दुश्मन थे। यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि मैंने ऐसा कौन सा काम किया था कि परमेश्वर का मैं दुश्मन बन गया। आपको और मुझको कुछ विशेष कार्य करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि जन्म से मैं परमेश्वर का दुश्मन था। मैंने पिछले बार भी समझाया था, जन्म से क्यों था? क्योंकि मेरे माता-पिता परमेश्वर के दुश्मन थे। वो क्यों? क्योंकि उनके माता-पिता। हम पीछे को जाएंगे, आदम में जाके रुक जाएंगे, आदि मानव, क्योंकि उसने परमेश्वर से दुश्मनी की। इसलिए पूरी मानव जाति जो है, चाहे आप किसी भी जगह के हो, कोई भी भाषा बोलने वाला क्यों ना हो, किसी भी धर्म को मानने वाला क्यों नहीं हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सारे के सारे परमेश्वर के दुश्मन हैं। हम अपने विचारों में और अपने व्यवहार में, पवित्र शास्त्र कहता है, इसी, इसी पत्री का, इसी पांचवें अध्याय का दसवें पद में लिखा है, क्योंकि बैरी होने के दशा में, बैरी मतलब दुश्मन, हम परमेश्वर के दुश्मन थे, उसके पुत्र की मृत्यु के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ है। हम परमेश्वर के दुश्मन थे, इसलिए परमेश्वर के साथ शांति की बात मैं कर रहा हूं कि अब परमेश्वर और मेरे बीच में दुश्मनी नहीं है। और हमें क्या कहना चाहिए? धन्यवाद, हिंदी में थैंक यू लॉर्ड। ये दुश्मनी की शुरुआत मैंने नहीं की थी, लेकिन जन्म से मैं परमेश्वर के साथ दुश्मनी करता रहा। और कैसा करता रहा? पवित्र शास्त्र कहता है कि हम अपनी मर्जी पर चलते रहे, हम अपनी मर्जी से ईश्वरों को चुनते रहे। परमेश्वर से तो हम नाराज हो गए, नाराज रहे, क्योंकि हमें पता चला, बचपन से ही हमें पता चला, जैसे ही हमें बातों, बातें समझना हमने शुरू किया, हमें समझ आया कि हम परमेश्वर की मर्जी के अनुसार नहीं चल रहे हैं। इसलिए हमने कहा कि परमेश्वर की बातों के अनुसार चलना मुश्किल है। इसलिए हमने क्या किया, अपने अपने ईश्वरों को चुनते रहे हम।
एक, दो, तीन, चार, जितने भी हमें चाहिए छोटे छोटे ईश्वरों को हम चुनते रहे और उनको प्रसन्न करने की कोशिश करते रहे, लेकिन कभी हमने ये जानने की कोशिश नहीं करी कि सृजनहार परमेश्वर क्या चाहता है हमसे। लेकिन एक दिन किसी ने हमें बताया, किसी ने हमें समझाया कि हम पापी है और पाप से छुटकारा पाने के लिए एक ही रास्ता है। और हमने जब उन बातों को सुना जिसको हम हिंदी में सुसमाचार बोलते हैं, क्योंकि वो एक अच्छा समाचार है कि हमें पापी बन के रहने की ज़रूरत नहीं, पाप से हमें छुड़ाने के लिए परमेश्वर ने स्वयं एक काम किया है और हमें सिर्फ इतना करना है कि उस काम को मानना है जो हम में से अधिकतर लोगों ने किया, और जैसे हमने किया परमेश्वर के साथ हमारा मेल मिलाप हुआ। पहले हम क्या करते थे? परमेश्वर कहता है कि दुश्मनी के समय में हमने परमेश्वर को परमेश्वर नहीं जाना, और इतना ही नहीं, हमने परमेश्वर जो अविनाशी है, परमेश्वर जो अविनाशी है, उस परमेश्वर की महिमा को हमने नाशवान मनुष्य और पक्षियों और फिर चौपायों और यानी चार टांगों में चलने वाले जानवरों और फिर रेंगने वाले जानवरों की महानता के समानता में, यानी उनकी मूर्त बना के परमेश्वर की महिमा को हमने इतना गिरा दिया कि इन सबको हमने महिमा देना शुरू किया। हमने अपनी मर्जी की मूर्त खरीद के लाए और उसके सामने दंडवत करने लगे, उसकी पूजा करने लगे। ये सब कुछ हम करते रहे और परमेश्वर बर्दाश्त करता रहा। लेकिन एक दिन जब आपने इस सत्य को माना, सब कुछ बदल गया। एक पल भर में परमेश्वर ने आपके सारे पापों को, जो कोई भी इंसान बैठ के गिन नहीं सकता, अगर परमेश्वर ये कहता ठीक है मैं तुम्हें निर्दोष घोषित करूँगा, तुम्हारे सारे पापों को माफ करूँगा, लेकिन तुम्हें एक काम करना होगा, एक एक पाप ऐसे कान पकड़ के मेरे सामने मानना होगा, तो मैं कहता हूँ कोई भी नहीं बचता, क्योंकि हमें याद भी नहीं है कि हमने क्या-क्या किया है। सोच के देखिए, सोच के देखिए, परमेश्वर का प्यार, परमेश्वर की करुणा इसमें आपको नजर आएगी। परमेश्वर की महानता आपको और मुझको इसमें दिखाई देती है कि परमेश्वर ने कभी नहीं कहा कि सारे के सारे पाप बैठ के, घुटनों के बल बैठ के, जैसे भी आप इमेजिन कर सकते हैं, परमेश्वर कहता है कि एक एक करके बोलना होगा, तब जब आखिरी पाप तुम बोल चुके होंगे तब मैं माफ करूँगा, तो कोई नहीं बचता। इसलिए परमेश्वर ने क्या किया? परमेश्वर ने नहीं कहा कि पापों का अंगीकार करो, परमेश्वर ने कहा कि जो पाप से छुड़ाता है उसका अंगीकार करो, उस पर विश्वास करो, उसके काम पर विश्वास करो और मुझसे बोलो। और जैसे हमने बोला, हम हमारे सारे पाप जो है, जो उस समय तक हमने किया था हमारे जीवन से परमेश्वर ने हटा दिया। ये जानना हमारे लिए जरूरी है।
उस दिन आपकी एक नई जिंदगी शुरू हो गई। उस पल आपकी एक नई जिंदगी शुरू हो गई। और अंग्रेजी में कहते हैं ना कि एक क्लीन स्लेट के साथ, we started with a clean slate. आज स्लेट सबको समझ नहीं आता, आज आईटी युग है, तो हम कह सकते हैं कि we started with a new screen, blank screen, जिसमें कुछ भी नहीं लिखा है हमारे विरुद्ध में, हमारे खिलाफ कुछ भी नहीं लिखा है, बिल्कुल ब्लैंक स्क्रीन, एक नई शुरुआत। अब क्या है, अब हमारी स्थिति क्या है? परमेश्वर के साथ हमारा मेल मिलाप हो चुका है। हम साधारण भाषा में कह सकते हैं परमेश्वर के साथ हमारी दोस्ती है, मित्रता है। पहले हम परमेश्वर से बहुत दूर थे, अपने विचारों में, अपने व्यवहारों में, लेकिन अब हम परमेश्वर के नज़दीक आ गए। इसलिए हर इंसान को जिसने यीशु मसीह के उस काम पर, उस महान बलिदान को ग्रहण किया है, ये जानना ज़रूरी है कि विश्वास के द्वारा हम धर्मी ठहराए जा चुके हैं। स्वर्ग की अदालत में आपके लिए और मेरे लिए ये घोषणा हो चुकी है। और ये, ये घोषणा कब हुई? उस दिन जिस दिन या जिस पल आपने विश्वास किया। और ये परमानेंट है। परमेश्वर का, परमेश्वर का जो फैसला है वो हमेशा के लिए है। ऐसा क्यों? क्योंकि परमेश्वर बदलता नहीं, और क्योंकि परमेश्वर बदलता नहीं, उसके बातें नहीं बदलती। तो ये जान के आपको क्या करना चाहिए? दिल पे हाथ रख के परमेश्वर का धन्यवाद करना चाहिए कि इतना आसान कर दिया परमेश्वर ने मेरे लिए। यह है परमेश्वर का प्यार। जब हम पवित्र शास्त्र में पढ़ते हैं ना कि परमेश्वर प्यार है या वो हमसे प्यार करता है, तो वो एक हल्की बात नहीं है। जब हम पवित्र शास्त्र में देखते हैं ना कि वो करुणाकारी है, तो वो एक हल्की बात नहीं है। उसने मुझसे और आपसे इतना प्रेम किया, इतना करुणा उसने हम पर की है कि एक पल में उसने हमारे नाम के नाम पे लिख दिया कि अब हम पापी नहीं है, अब हम धर्मी है और परमेश्वर के साथ हमारी मित्रता है। सोचिए, ये है आपकी स्थिति आज की तारीख में। मैं उन लोगों से बात कर रहा हूं, उन सब लोगों से बात कर रहा हूं जिन्होंने विश्वास किया, और मैं उनसे भी कह रहा हूं जिन्होंने विश्वास नहीं किया, जैसे आप विश्वास करेंगे आपके साथ भी ऐसा ही होगा।
<coughs> आज क्योंकि हम विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराए जा चुके हैं, पवित्र शास्त्र कहता है कि हमें परमेश्वर ने या हमें से हर एक को परमेश्वर ने अपना संतान बनाया है। पहले हम सिर्फ परमेश्वर की सृष्टि में आते थे। हमारे लिए ये कहा जा सकता था कि हम परमेश्वर की या मैं परमेश्वर की एक सृष्टि हूँ, लेकिन उस दिन से या उस समय से मैं केवल सृष्टि नहीं, परमेश्वर की संतान हो गया हूँ। संतान होने के कारण मेरे पास अधिकार है। जो कुछ परमेश्वर के पास है वो मेरे लिए भी है। ये अधिकार मुझे मिला है उस समय। ये हमें से हर एक को जानने की, समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ये नई ज़िंदगी की शुरुआत है। और आखिरी दिन तक, जिस दिन यीशु मसीह लौट कर नहीं आता। मैं आपको दिखा देता हूं कि अभी आप क्या है, अंत में क्या होगा, और इस फिर हम चर्चा करते हैं बीच में क्या करना चाहिए हमें। इसमें अभी हमने, हम पांचवा अध्याय में है, पहले पद में हमने देखा कि हम धर्मी है और परमेश्वर के साथ हमारी दुश्मनी खत्म, मेल मिलाप हो चुका है। उस आनंद में हमें रहना चाहिए। ये जो आप पढ़ रहे हैं ना हिंदी में कि उसके साथ मेल रखें, इसका मतलब है कि उस मेल मिलाप की आनंद में अब हम रहें। हमें समझने की जरूरत है और चलने की जरूरत है। मैं यूनानी भाषा में पढ़ने के बाद आपको बता रहा हूं, उस बात को समझने की और उसमें चलने की हमें ज़रूरत है। पहले समझना फिर चलना, कि अब हमारी मित्रता है और उस मित्रता में अब हम चलते रहेंगे। उसको कोई मिटा नहीं सकता, उसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता। आप कितना भी कोशिश करें, कितना भी आप गलत काम करें, तभी परमेश्वर की मित्रता जो है आपके जीवन से नहीं हटेगी। ये, ये और उससे एक शांति मन में रहती है। हम गुनाह करने के बाद वापस परमेश्वर के पास आ सकते हैं। ध्यान रखिए, विश्वास करते समय जितने भी आपके जीवन में पाप थे सब कुछ खत्म हो गया, एक भी नहीं बचा है, एक भी। बिल्कुल ब्लैंक स्क्रीन से आपने नई जिंदगी शुरू की है। लेकिन उसके बाद कभी-कभी हम पाप करते हैं तो परमेश्वर ने उसके लिए भी उपाय बनाया है। उसके बारे में किसी और दिन हम चर्चा करेंगे। फिलहाल इतना जान लीजिए कि आपके जीवन में जितने भी पाप थे उस समय सब कुछ खत्म, ब्लैंक स्क्रीन से शुरू किया आपने।
इसका इसी अध्याय का नवो पद को देखिए, अंत में क्या होगा? अंत में परमेश्वर जब पूरी मानव जाति का न्याय करेगा और फिर जिन्होंने परमेश्वर की उस उस विधि को नहीं माना, परमेश्वर के उस महान काम को नहीं स्वीकार किया, उन उन पर परमेश्वर का न्याय होगा और परमेश्वर का क्रोध उन पर भड़केगा। लेकिन उस समय हमारे साथ क्या होगा? क्या लिखा है, ध्यान से पढ़िए। अतः जबकि हम उस अब उसके लहू के कारण धर्मी ठहरे। लहू शब्द उस क्रूस को दर्शाता है, यानी क्रूस में जो काम हुआ है उसको दर्शाता है। उसके उस महान बलिदान के कारण हम क्या हो चुके हैं? हम धर्मी ठहर चुके हैं। तो उसके द्वारा परमेश्वर के क्रोध से क्यों ना बचेंगे? ये सवाल के रूप में है, क्योंकि आपको सोचना चाहिए और इसका जवाब इस सवाल में ही है। क्योंकि हम धर्मी ठहराए जा चुके हैं, क्योंकि हम धर्मी हैं, क्योंकि हमारा मेल मिलाप हो चुका है। जब परमेश्वर का क्रोध मानव जाति पर होगा उस समय हम पर नहीं होगा। और इस बात पर आपको क्या करना चाहिए? आपको ताली बजाना चाहिए परमेश्वर के लिए, मेरे लिए नहीं। और आपको हृदय से धन्यवाद करना चाहिए। इतना बड़ा काम मेरे लिए परमेश्वर ने किया। क्यों? क्योंकि वो मुझसे प्यार करता है। इसका मतलब क्या, बाकियों से प्यार नहीं करता? करता है, इंतजार कर रहा है वो, क्योंकि ये हर एक व्यक्ति को स्वयं चुनना होगा। क्यों? क्योंकि परमेश्वर ने आदि मानव को, आदम को जब बनाया, उसको अपने स्वरूप में बनाया। बाइबल में लिखा है, उत्पत्ति के पुस्तक में आपको मिलेगा, परमेश्वर ने अपने ही छाया में अपने स्वरूप में बनाया और परमेश्वर ने उसको चुनने का अधिकार दिया है। परमेश्वर ने मनुष्य को चुनने का फ्रीडम, आजादी दी है, अधिकार दिया है, फ्रीडम टू चूज, कि वो खुद निर्णय ले, खुद फैसला करे। नहीं तो परमेश्वर एक सेकंड में सब कुछ कर सकता था, लेकिन फिर मनुष्य मनुष्य नहीं रहेगा, वो जानवर की तरह रहेगा जिसको कोई और चला रहा हो। परमेश्वर चाहता है कि मनुष्य के पास चुनने की आजादी हो, कि वो हर एक मनुष्य स्वयं परमेश्वर को चुने, परमेश्वर के उस काम को, परमेश्वर को चुनने की जरूरत नहीं, परमेश्वर ने जो काम किया है उसको चुने, उसको स्वीकार करें। यह है परमेश्वर का प्यार। परमेश्वर जबरदस्ती किसी के ऊपर कुछ भी नहीं डालता। इसलिए गॉस्पेल या सुसमाचार दूसरों को बताया जाता है, दूसरों के साथ शेयर किया जाता है, और फिर विश्वास करने का और ना करने का अधिकार परमेश्वर ने दे रखा है। आप अपनी मर्जी से उसको स्वीकार करें, अपनी मर्जी से उसको ठुकरा दें। और जिन्होंने विश्वास किया या जिन्होंने जितनों ने विश्वास किया, उनको ये अधिकार मिला है कि वो परमेश्वर की संतान है, परमेश्वर की दोस्ती है, उनके साथ मित्रता है। और अंत के दिन जब परमेश्वर न्याय करेगा, जो कि एक दिन होगा, क्योंकि मनुष्य का जन्म सिर्फ एक ही बार होता है, जैसे जानवरों का भी जन्म एक ही बार होता है। जब हमारा इस पृथ्वी में हमारी जिंदगी जब खत्म हो जाएगी, या यानी इसको मैं इस तरह से भी कह सकता हूं कि हमारी ज़िंदगी इस शरीर में जब ख़त्म हो जाएगी, जिस शरीर को अभी हम देखते हैं ना, इस शरीर का वास जब ख़त्म हो जाएगा, हम यहाँ से चले जाएंगे इस, इस संसार से। इसलिए हम कहते हैं ना कि देहांत हो गया किसी का। देहांत मतलब देह का अंत यहाँ पे हो गया, ख़त्म हो गया, अब देह की कोई, इस शरीर की कोई ज़रूरत नहीं, आत्मा यहाँ से चली गई। उसके बाद परमेश्वर का, परमेश्वर ने एक दिन रखा है जब यीशु मसीह हर एक इंसान का न्याय करेगा। हमारा न्याय हो चुका है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, स्वर्ग की अदालत में मेरी पेशी हुई, आपकी भी पेशी हुई, और जज ने कहा, परमेश्वर ने कहा कि इसको मैं बरी कर देता हूं क्योंकि इसने उस महान बलिदान को ग्रहण किया है, अब मैं इसको निर्दोष घोषित करता हूं। जब परमेश्वर ने मुझे निर्दोष घोषित किया है तो मैं निर्दोष हूं। मुझे शक करने की जरूरत नहीं, मुझे सवाल पूछने की जरूरत नहीं, मुझे किसी को समझाने की भी जरूरत नहीं कि मैं निर्दोष हूं, क्योंकि मैं निर्दोष हूं। चाहे दुनिया इस बात को माने या ना माने, कोई फर्क नहीं पड़ता। यह है सच्चाई और यह है मेरी और आपकी स्थिति आज की तारीख में। और इस बात को हर रोज याद करना अच्छा रहेगा। बहुत फर्क पड़ेगा जब हम इस सत्य को स्मरण करते हैं। मन धन्यवाद से भर जाएगा और आपका सर जो है परमेश्वर के सामने अपने आप झुक जाएगा। आपको मेहनत करने की, जोर करने की, कुछ भी करने की जरूरत नहीं, सर अपने आप झुक जाएगा, हाथ अपने आप उठ जाएंगे। क्यों? क्योंकि उस सत्य के कारण मन जो है धन्यवाद से भर जाता है। यह है आपकी और मेरी स्थिति आज। मैं उनसे बात कर रहा हूं जिन्होंने विश्वास किया। धन्यवाद हो उस परमेश्वर का जो हमसे इतना प्यार करता है, इतनी करुणा हम पर दिखाता है।
और उस दिन से हमारी ज़िंदगी बदल गई है, क्योंकि हमारा नया जन्म हुआ है, जो भी यकीन करना थोड़ा सा मुश्किल है। हर एक इंसान जिसने यीशु मसीह के उस बलिदान पर विश्वास किया, ध्यान से सुनिए, आपका स्वर्ग से जन्म हुआ है, यानी फिर से जन्म हुआ है, नए सिरे से जन्म हुआ है, आपके आत्मा में आपने जन्म लिया है। यीशु मसीह के पास एक व्यक्ति इस बारे में चर्चा करने के लिए आया था, स्वर्ग के राज्य में कैसे जा सकते हैं। परमेश्वर ने कहा कि स्वर्ग के राज्य में जाने के लिए ये आपको मिलेगा यूहन्ना का सुसमाचार का तीसरा अध्याय में, gospel of John chapter three. प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि अगर स्वर्ग के राज्य में जाना है या उस अंतिम न्याय से बचना है, उस क्रोध से अगर बचना है, तो तुम्हें नए सिरे से जन्म होना लेना होगा। और उसका सवाल था कि एक बुढ़ा इंसान फिर से जन्म कैसे लेगा? तब परमेश्वर ने समझाया था कि उसको आत्मा में जन्म लेना होगा। प्रभु ने उस समय कहा था कि जो जो शरीर से जन्मा है वो शरीर है, और जो आत्मा से जन्मा है वो आत्मा है। उसके बाद एक खूबसूरत बात प्रभु ने कही है, मैं चाहता हूं कि आप उसको देखें, यूहन्ना का सुसमाचार जॉन चैप्टर थ्री। और यहाँ पर शायद हम अपना आज का अध्ययन को समाप्त कर सकेंगे, क्योंकि ये बात समझने के बाद हमें बहुत कुछ समझ आएगा। और धन्यवाद परमेश्वर का, धन्यवाद पवित्र आत्मा का, जो हमारी आंखों को खोल देता है, हमारी समझ को खोलता है और हमें समझाता है। यहाँ पर यीशु मसीह ने उस बारे में चर्चा करते हुए कहा कि आठवां पद में, आठवां पद को ध्यान से देखिए, हवा जिधर जा चाहती है उधर चलती है और तू उसका शब्द सुनता है, परंतु नहीं जानता कि वे कहाँ से आती है और किधर को जाती है। ये हवा के बारे में बात हो रही है, और यूनानी भाषा में हवा के लिए और पवित्र आत्मा आत्मा के लिए एक ही शब्द है, रूट वर्ड दोनों का सेम है। प्रभु ने कहा हवा जब चलती है हमें समझ में आता है हवा चल रही है, आवाज शब्द सुनाई देता है, लेकिन हमें से कोई नहीं कह सकता है कि एक हवा आ कहाँ से रही है और कहाँ को जा रही है, उसका दिशा हमें नहीं समझ आता, समझ आती। लेकिन परमेश्वर ने कहा ऐसा ही है जो नए सिरे से जन्म लेते हैं, यानी ऐसा ही है जो यीशु मसीह के उस बलिदान को विश्वास करते हैं और विश्वास करने के द्वारा परमेश्वर की संतान बन जाते हैं। संतान कैसे बनते हैं? नए सिरे से उनका जन्म होता है। नए सिरे से जन्म पाने के बाद, यानी यीशु मसीह के उस बलिदान को ग्रहण करने के बाद, आपकी ज़िंदगी भी ऐसी है कि दुनिया आपको नहीं समझ सकेगी।
आप आत्मा के साथ रहेंगे, आत्मा की तरह आप रहेंगे। यानी हवा कहाँ से आ रही है और कहाँ को जा रही है कोई नहीं बता सकता। इसी तरह आपकी ज़िंदगी रहेगी। आप दुनिया से बिल्कुल हट के रहेंगे। दुनिया आपको पहचानने में दुनिया को दिक्कत होगी, क्योंकि क्योंकि आप अंदर से बदल जाते हैं। बाहरी रूप से आपको, आपके शरीर में कोई बदलाव, खास बदलाव नहीं आता। इतना बदलाव आएगा कि आपके चेहरे में हमेशा खुशी होगी, आपके चेहरे में हमेशा मुस्कुराहट दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि अंदर खुशी है, अंदर शांति है, अंदर से आपको पता है कि अब मैं परमेश्वर का दुश्मन नहीं हूँ, परमेश्वर के साथ मेरी मित्रता है, इसलिए शांति है, इसलिए खुशी है। और दुनिया कभी नहीं समझ सकेगी कि आपके मन में इतनी खुशी क्यों है। इस पैंडमिक के समय में भी आप खुश क्यों हैं, आप परेशान क्यों नहीं हैं, आपके अंदर टेंशन क्यों नहीं है। आपकी सैलरी कट गई तभी आपके मन में टेंशन नहीं है, आपके बिजनेस में असर पड़ा है पैंडेमिक के कारण तभी आपके मन में खुशी है। ये दुनिया नहीं समझ सकेगी। क्यों? क्योंकि आप नए सिरे से जन्म पाकर परमेश्वर की संतान होने के कारण, परमेश्वर के साथ मित्रता होने के कारण, परमेश्वर की शांति लिए फिरने के कारण, परमेश्वर की खुशी लिए फिरने के कारण आपके चेहरे में मुस्कुराहट है। और सिर्फ इतना ही नहीं, आप दूसरों को भी खुशी देते हैं, दूसरों के मन में भी आप शांति देते हैं। कैसे? परमेश्वर की बातें समझाकर। हवा कहाँ से आती है और कहाँ को जाती है। हाँ, अगर पेड़ पौधों के पत्ते हिलते हैं तो हमें पता चलता है कि इस दिशा में जा रही है, थोड़ी देर के लिए पता चल जाता है, लेकिन हवा दिशा बदल देती है। ऐसे ही हमारी ज़िंदगी है। यह है परमेश्वर का प्रेम, यह है परमेश्वर की करुणा। एक लाइन और पढ़ते हैं। ये बताकर प्रभु यीशु मसीह ने कहा, जो कोई आत्मा से जन्मा है वे ऐसा ही है। अपने आप को समझने के लिए, अपने आप को पहचानने के लिए इस लाइन को फिर से पढ़िए। परमेश्वर ने कहा कि जो कोई नए सिरे से जन्मा है, परमेश्वर ने यह नहीं कहा कि जो कोई चर्च जाता है, जो कोई मीटिंग में जाता है, नहीं, जो कोई पर इस तरह से नए सिरे से जन्मा है उनकी जिंदगी इस हवा की तरह है। कोई उसको कैद नहीं कर सकता, वो आज़ाद रहेगा परमेश्वर की वजह से, परमेश्वर के साथ, आत्मा के साथ।
और पवित्र आत्मा जो पर, जब आप नए सिरे से जन्म लेते हैं, मैंने आपको बताया उसको बाइबल में ऐसा भी कहा है कि स्वर्ग से जन्म लेना, ऊपर से जन्म लेना, आत्मा से जन्म लेना, जो कि अभी हमने यहाँ पे पढ़ा। यीशु मसीह ने कहा ऐसा ही है जो आत्मा से जन्म लेते हैं। उस आत्मा के, आत्मा से जन्म लेने के कारण आपके अपनी आत्मा में परमेश्वर का आत्मा उस समय से वास करना शुरू करता है और वो सदा के लिए है, कभी छोड़ के नहीं जाएगा। ध्यान से सुनिए, जो लोग नए हैं ध्यान से सुनिए, वो आत्मा आपको कभी नहीं छोड़ के जाएगा, वो आपको चलाता रहेगा। हवा की तरह दुनिया को नहीं पता चलेगी कि आप ऐसा क्यों हैं। और वाकई में लोग आपसे पूछेंगे, अगर आपने आत्मा से जन्मा है तो आपके चाल चलन को देखते हुए, आपकी बातचीत को देखते हुए, आपके अंदर जो खुशी है, जो शांति है, उसको देखने के बाद लोग आपसे पूछेंगे। अगर नहीं पूछा तो आपको अपने आप को जांचने की ज़रूरत है, सवाल पूछने की ज़रूरत है कि वाकई में मैंने यीशु मसीह के उस बलिदान को अंगीकार किया है कि नहीं किया। क्योंकि अगर आपने अंगीकार किया है तो आत्मा से जन्म जरूर हुआ है, और आत्मा से जन्म जरूर हुआ है तो फिर आप इस हवा की तरह, बाकी लोगों की तरह नहीं, इस हवा की तरह आपकी ज़िंदगी होगी। लोग आपसे कह सकते ना, हंड्रेड परसेंट लोग आपसे पूछेंगे कि आप ऐसा क्यों हैं, क्योंकि लोग पहले आपको समझने की कोशिश करेंगे और बिल्कुल भी नहीं समझ आएगा, फिर आपसे पूछेंगे हिम्मत करके कि आप ऐसा क्यों हैं। ये है नया जीवन। अगर आ, अभी तक आप में से, आप लोगों में से किसी से किसी ने नहीं पूछा तो आपको आईना देखने की ज़रूरत है, यानी परमेश्वर के वचन में फिर से देखने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत है और समझने की ज़रूरत है कि क्या वाकई में मेरा आत्मा से जन्म हुआ है क्या। क्योंकि हुआ है तो लोग पूछेंगे, ये लोगों को समझ नहीं आएगा। और लोग हमेशा, इंसान हमेशा समझने की कोशिश करता है, अपनी बुद्धि को लड़ाता है, फिलोसॉफिकल बन जाता है, लेकिन इंसान की फिलोसफी से नहीं समझ आता, फिर भी वो समझने की कोशिश करेगा। तो ये है हमारी नई ज़िंदगी, परमेश्वर का आत्मा और फिर पवित्र शास्त्र जो हमारी सहायता के लिए उस दिन से, उस समय से जब आप बाइबल उठा के पढ़ना शुरू करेंगे ना, आपको बाइबल की बातें समझ आएगी। परमेश्वर का आत्मा जो आपके अंदर है वो आपके अंदर की आँखों को ऐसे खोल देगा कि बातें जो आप पढ़ रहे हैं आपको समझ आएगा। पवित्र शास्त्र में लिखा है कि उसकी बातें जो है, परमेश्वर की बातें, ये जो बाइबल है ये परमेश्वर का विचार है, परमेश्वर की बातें हैं, ये आपके लिए खुल जाएगा। परमेश्वर का वचन आपके लिए खुल जाएगा। जब खुल जाएगा आपके अंदर प्रकाश आएगा, आपके अंदर की सारी लाइट, लाइट्स जो है जलना शुरू हो जाएगी, सारी बत्तियाँ एक साथ जलनी शुरू हो जाएँगी और आपको बहुत कुछ समझ आएगा। पवित्र शास्त्र में लिखा है कि इस, इस वचन के को समझने से एक इंसान बुद्धिमान बन जाता है, साधारण मनुष्य भी बुद्धिमान बन जाता है और फिर काम में उसको प्रवीणता मिल जाती है। ये नीति वचन में लिखा है, आप बाद में पढ़ लेना। प्रोवर्ब्स चैप्टर वन, पहला अध्याय की शुरुआत में ही लिखा है। आपकी बुद्धि बढ़ जाती है, शिक्षा आपको मिलती है, प्रवीणता कामों में मिल जाती है, विद्या मिल, मिल जाती है, सब कुछ मिल जाता है। ज्ञान के साथ, बुद्धि के साथ, निष्-, निष्पक्षता के साथ दूसरों के साथ कैसे व्यवहार करना है वो भी आपको समझ आता है इस पवित्र शास्त्र के द्वारा, पवित्र आत्मा की मदद से। यह है आपकी कंडीशन, यह आपकी स्थिति यीशु मसीह पर विश्वास करने के बाद। और इसमें हम क्या देखते हैं? परमेश्वर का प्यार, परमेश्वर की करुणा। हम पहले परमेश्वर के दुश्मन थे, हमको छोड़िए, मैं परमेश्वर का दुश्मन था, लेकिन जब यीशु मसीह के उस काम को मैंने विश-, ग्रहण किया, विश्वास किया, परमेश्वर के साथ मेरी दोस्ती, मेरी मित्रता हो गई। आज परमेश्वर की शांति में मुझमें है, उसका आनंद मुझमें है। उसने मुझे अपना वचन दिया है जिसके द्वारा मैं परमेश्वर को और भी अच्छी तरह समझ सकता हूँ। मुझे सिखाने के लिए दुनिया के सबसे बेहतरीन, सबसे श्रेष्ठ शिक्षक, अध्यापक, गुरु मेरे पास है, पवित्र आत्मा। वो सिखाता है, समझाता है। आँखें खुल जाती है, लाइट सारी जल जाती है और बातें समझ आती है। और हम इस संसार में रहकर इस संसार के लोगों के समान नहीं, परमेश्वर की संतान बनके इस संसार में रहते हैं और दुनिया हमसे पूछती है, आप कौन हैं, आप ऐसा क्यों हैं? यह है असली मसीही जिंदगी। This is true Christianity. इसमें आपका स्वागत है।